प्रजेक्टर के कम से कम पीछे खड़ाओ प्रजेक्टर के सामने नहीं पर्यावराण पर्दूसर्ण जादे क्या आता है पहयों कि यहीं रहा जाता है यहीं ऐसे नियां तो सब्सक्राइर 004 गांव सब्सक्राइब लगए हिंग आपि पाईयों बादे किसमें आएगा कि नॉन डिए सुच में जीव अन अप घाटे नहीं है तेकि हिंदी में ना किसी चीज की भायलू कम हो जाती है अगर ऐसे कहिएगा सुच में जीव अन अप घाट नहीं तो लगए चोटा मुटा बात कर रहा है ऐसे इंग्लिस बुलिए पायो नॉन डिगेड अच्छार हिंदी में अजीब लगया प्रिंसेल पार्फू लगती है तो वैसी है आप इसको चाहें तो आप सुच में जीव अना पढरल सिवन रहता है इसे नॉन डिगरिडेबल टो नॉन डिगरिडेबल जो थे खतरनाक होते है प्रदूसर को समझ में प्रदूसर या रगया है पानी में फैले तो जल परदूसर मीटी में तो मिर्दा परदू साव, हावा में हुआ तो वायू परदू साव, परवाडू बंप फोर दिये, ना भी किये परदू साव, ये टीवी टावर, इलेक्ट्रोनिक ये सब जितना है उससे आपका हो जाता है, रेडियो एक्टिव परदू साव, हला करने लगेंगे तो क्या हो तो सावर्ड परदू सावर्ड परदू सामय बंप जिस ταव अपे अब अब भी अला कर करेंगे तो सावर्ण परदू सावर्ड सावर्ड पर दू अब थेकन है, अलग-अब पर दू साब जो होता है अश कि आपधने जोब नोग एक एक करके पड़ते हैं क्या करते हैं एक एक करके पड़ते हैं एक एक लगाया कुरूदसर कि इसे जल्फ क्योंकि आपके मैं पहले क्या दिए जल्फा गैए वाटर पॉलूशन जल प्रदूसण अंग्रेजी में वाटर पॉंची है रहे पकल लोगा वाटर पॉलूसण वाटर पॉलूसण जल प्रदूसण किसे कहा जाता है दिखिए ध्यान से समझें जल में घुलने वाले ऐसे चीज़ जो हमारे लिए लाबदायक नहीं है उन्हें हम जल पर दूसर में रखते हैं इसको पीने से अलग-अलग बीमारिया होती है समझें एक नैनो टेकनालजी होता है हम सुनें नैनो टेकनालजी है एक नैनो मीटर बराव दस के पावर कितना माइनस नाइन माइनस नाइन नहीं दस माइनस दस करेंगे तो यह स्टॉम में चला जाए आज कल दुनिया में सबसे फेमस हो रहा है नाइनो टेकनालोजी मतलब एक मीटर को एतना च्छोटा होता है दस के पाऊ माइनस नौ का मतलब थाए एक बटा दस के पार 9 पुक्राम बट्रक्राम पार्भान मों अगर एक पटान तब उड़ना है अब समझ यह एक मीट का लिंथ है तौक मिठर को किसके इसको कितनी टूगड़ों में तोड़ेंगे छोटा हो जाएगा लेकिन अगर हम कहते हैं एक बटा सौटा और छोटा हो जाएगा अगर कहते हैं एक बटा एक हजार तोश जार यह बटा एक लाक हाँ एक बटा दोस लाक किज़ा हो जाएगा और छोटा ही बता ही तो कितना टूड़ा होगा पहुँ छोटा हो जाएगा एक दम छोटा हो जाएगा एक दम दिखेगा ही नहीं जब किसी चीज में नोट एक लिख क किघो जीरो बनाना है नो गो उतना छोटा चीज को क्या कहते हैं 9,9 summit oga कहांगे 9,90ению meter के नाम से जानते हैं इतना छोटा होता है 9,90 कि कोई भी चीज आज कर किस पर काम कर रही है नैनो मीटर इिदम बारीक से बारीक पत्तियों में मिलने वाला छेड़क, किसमें आएगा नैनो मीटर है हमारी तोचहों में जो छेड का सा है ? नैनो में तो जब कभी आप किसी भी पार्टिकलonter हो इतना ने टुकडा तोड़ दे और वह किसमें चला ए completa किसी रीकल जब आप किसमें तोड देंगे नेधो पार्टिकल को अब वह बाटिकल हमारे लिए भी उसे पचा सकता है फ़र लोहा पचा पाएगा लेकिन वह अगर उसे 90 मीटर में तो क्या करेंके करेंगे गाएगा बचार मुशन भी लेके छबाई यहाई उन्हें कि एक ये कमपणी को उनके वह इसी ओं आरो हम आपको दिखाएंगे को इसी तरना होता है सो जो पता हो किस तरह से लौहा का नेनो-मीटर करना है ताबा का तो नेनो-मीटर में रहेगा तो को यह दिक्त नहीं है लेकिन नेनो-मीटर से बड़ा को आ से सजल पर दूसर में अगर हम लोहा को नैनो मीटर में मिला दें लेकिन आब किसी बैर किया करेगा तो इस सब्सक्राओं नेनो मीटर के मिलने के वज़ə से नहीं वह होता है वह बढ़े इस जल इसooked movement आपको बताना पड़ेगा जैसे लोहा क्या हो गया लोहा के कारण कौन सी बीमारी होगी वही विल्सर शिरोसिस लोहा से शिरोसिस तामबा से काएगा विल्सर तामबा से विल्सर आरसेनिक आरसेनिक से वाइट फेड मिए इटाई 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 ईटाई इकैमियं से इटाई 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 नाइड्रेड ब्लु बेबी cleaned Cristro पारा यानी हजी मीनी माता पारा से मीनी माता लोहा से वोलिए सीरोसिस लोहा से लोहाख लुआजे लुआ लुआ तांबा बेडिम संटांबा नबांध अरंसे नीघ ताइबरना उसी क्या करते हैं वाइड़्फूर्सेंसे उसे अनत्र सवेट मेरो इटाइटाइटाइटाइटाइटाइटाइटाइटाइटाइटाइटाइटाइटाइटाइटाइटाइटाइटाइटाइटाइटाइटाइटाइटाइटाइटाइटाइटाइटाइटाइटाइटाइटाइटाइटाइटाइटाइटाइटाइटाइटाइटाइटाइ ब्लू बेबी सिंडरोम इटाई इटाई किसके कऱा डिया क्या या विल्स्ञट कॉपर को अपना थोड़ी एंग्रे जी उसी के होता है समस्टेर्स शोलर Ahmedal वाइट पूट, ब्लू बेबी सिंड्रोम, इटाई इटाई, गैड्मियम, पारा से मीनिमात, पारा से मीनिमात, पारा, ये सब किसके पतु सहनग हो, जल्प, किसके जल्प, नाइट्रेट, त्यान से बोलिए, लोहा से, लोहा, तांबा, अर्सेनिक, कैड्मियम, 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 किसी कोजी करते ही ना, नाइट्रेट, पारा, पारा, आप बदेए, इटाई, इटाई रो, विल्सन, हिंदिये बोलो ना तांबार, विल्सन, मीनी माता होता है, मीना माता ने, बता रहे हैं, मीनी माता रो, नीचे वाला आगी है, बता देंगे, मीनी माता जो हता है, पारा की करण होता है, रो, किसके करण हो, पारा की, जब पारा की माता रहे हैगी, आपके सरीर में मीनी माता नम कर रोग हो जाएगा, आपका सरीर जाएगी मृत्ति हो अपका काम खता है कि हो कि पुंगे आप वे हैं सुने हो कि क्या हुगा बटाओ मिनि मादा कौन सा रूग है o kin अरे अरी अथक्र तूम लोग सुने मातराओ कोसे लेकर प्रेसं कि कर्ते हैं मिनिमाताओ मीना माताओ अब ही अब इसम्झाआ दिए की एक टने लगता है लोगता है लोगता है चलिए द्यान सा दिए अग अब आगे समझाऻते हैं यह पाहली बार इह भी मैरी जैपान में पहले blue baby syndrome black blue baby syndrome Wilson itazio lo hasi paras minerどう play तर्षे नाइट्रेड नाइट्रेड Onda पारा, लोह, लोह से शिरो से, कैडमियम, आर्सेनिक, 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 आर्सेनिक पारा, नाइड्रेट, कैट्मियम, अर्सेनिक, लोहा, कॉपर, तामबा, लोहा, लोहा, नाइड्रेट, लोहा, ब्लू बेबी, शिर्णो, ब्लू बेबी, शिर्णो, चामजिए द्यांता, यहाँ, तो अधिक्ता की कारण होती है, ऐसी ऐसी भी हाँ, पानी में ये सब चीज़ों की मातरा नहीं रहाएं, अच्छेए, अगर नैनो पार्टिकल में रहाँ तो कोई दिक्कत है, वहाँ नेनो मीटा hanad, जल के अंदर कभी-कभी नाइड्रोजन और फास्पोरस की हो ал जात नाइट्रोजन और फासपॉरस की क्या जाती है अधिक्ता ये अधिक्ता को हम लोग ये जल के लिए अच्छा नहीं होता है क्योंकि पेड़ पॉधे बनस्पती को उगने के लिए नाइट्रोजन और फासपॉरस की जरुवत होती है सब्सक्राइब करना होता है कि अधर हो जाता है नाइटी परसेंट केसे नाइटी नाइन परसेंट केस्ट में जान लेकर चला जाता है कुछ-कुछ बिमारी बहुत खतरनाग होता है पानी में अगर किसके मात्रा बढ़ गए और किसकी फासपॉरस आपको इपता है कि कि पेड़ वरसपति लगाने के लिए नाइट्रोजन फासपॉरस और पोटेसिया 4 is to 2 is to 1 चाहिए तो जादे मात्रा में क्या जी नाइट्रोजन और फास्पोरस यह तो बहुत कम भी रहेगा अगर पानी में नाइट्रोजन की मात्रा क्या जाए बढ़ जाए साथ में फास्पोरस की मात्रा बढ़ जाए तो उसमें पेड़ पोधे उस पानी में नए-नए पेड़ पोधे निकलने की संभावना पढ़ेगी की घड़ जाएगी बहुत ज़्यादे बढ़ जाएगी नए-नए पेड़ पोधे निकलने की संभावना है बढ़ जाएगी तो ऐसे वज़ाए से उस पेड के मानी के उपर काई जम जाएगा यही तो फिर सहवाल जम जाएगा नहीं तो उसके उपर जलकुम्भी जम जाएगा इतने चीज जम जाएगे कि उसके उपर पूरी पूरी हरे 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 पेर पोदे क्या कर जाएंगे चाप जाते हैं आप देखें होंगे तलाब वगर हमें आपके गाउं का तलाब होगा उसके उपर हरा रंग का पूरा क्या क्या चाप लिया है काई नहीं तो क्या कर दिया जलकुम्भी जलकुम्भी तो बड़ा-बड़ा पोदा होता है इतना ब जलकुम्भी का पाउधा एक फीट का होता है इससे जादे नहीं अगर पानी पे नाइट्रोजन पासपॉरस जो है वो अगर उसकी मातरा जादे है तो जलकुम्भी वगरा निकलना चालू होगा और ऊपर छाप लेगा मचली निकलेगी सांस ले निकले उसका थूथूरे लड करलेगिसा निकलेगी साहईट कर लेकर लेगे मचली क्या कर लेगीं मर जाईगी जब मर जाएगी यह जादे चीजों की मातरा पड़ जाएता है जैंता सब्स्कैंट इसे क्या districts की तो इसे क्या चाता है स्वाब पोस्ट थे यह क्या जली जीव के लिए अच्छा होता है सौपोसर्ड जली जीव के लिए क्या होता है घाता कोता है उन्हें किसीज की कमी हो जाती है ऑक्सिजन नहीं मिल पाता है जिस वोजे से क्या हो जाते है मर जाते है ऐसी घटना हैदराबाद में हुआ है है, हैदराबाद, हैदराबाद में एक जील है, जिसका नम है, हुसेन सागा, हैदराबाद में जील का नम क्या है, हुसेन सागा, हुसेन सागा जील में किसकी अधिक्ता हो गई है, नाइटरोजन, और किसकी, फासपोरस, नाइटरोजन और फासपोरस की अधिक्ता हो जाने के क रहा रहां किया चीज़ निकल गए हैं जल कुंभी सैवाल इत्याद ईया गए हैं जिससे मचलियों को सांस लेने में दिक्कत होगा और वहां से यीव जन्तु मरने की कगार पर पहुँच गए हैं सूपोष से समझ में आ गये क्या होता है सुपोसड या सुपोसड जल में नाइट्रोजन और फासपॉरस की अधिकता हो जाये तब कहते हैं अब देखिए किसी भी जल के अंदर जो जीव रहते हैं उन्हें तो ऑक्सिजन चाहिए बचली को सुपह सुपह खाना नहीं देना चाहिए क्योंकि oxygen उस समय oxygen की क्या रहती है कमी रहती है तो मचलियों को oxygen चाहिए की नहीं चाहिए तो इसलिए चुना का powder तलाब पर क्या करना चाहिए चिडिक देना चाहिए चुना का powder चिडिके तो वह oxygen का demand oxygen बना देगा उससे reaction करके क्या मतलब होसते है उसे घीगोर दीजए तो क्या बलते है ऊसको मुले बदर को यह पनी में आप जो को हो लागा का कि वोले थे चो कि मचलि उस घchmal पाला था गीलाने की मास का फटा कुळा थ आ उस चीला था अब डेली दस वर मछली सब कपार पोर देता था है हम ग spaghetti आते ही मर जाई जाही उसको रहने का मतलब पानी हिलाते हो इसे-इसे किदास फोली तो देली मार रहा है तो चान्य को मछली को डिस्टर्ब नहीं हो वहां पर एक देहेंगे नहीं पंखाता और वहां की उसमें तार द कराकि चलाये औक्सिजन का मात्रा क्या यह बढ़ जाए का किव्टी पानि के अंदर ऑचिजन की जरूरत निक है पानी के अंदर जो औक्सिजन की मात्रा है उसे कहा जाता है ऐसे कृषेंसовать क्या कषानी क्रूल इमाड pertama बायो केमिकल ऑक्सिजन डिमांड ये एक नॉर्मल रहता है बायो केमिकल डिमांड कैसा रहता है नॉर्मल लेकिन अगर बायो केमिकल ऑक्सिजन डिमांड की मातरा अगर क्या कर रही है बोड़ रही है तो आप समझ जहिएगा आपके तलाब में अत्रिक जियू जनतु जादे सब्सक्राइब आपकी उल्टा सीदा चीजश जाएंगस आप जाएंगा तो दिक्कत करेंगा किने करेंगा मन के उसमे कीड़ा मपकाड़े किए गर जादे हो जाएंगा सब कि जिफकर नहीं है और रिखेमिकल औक्षिजेन्ट बोलते हैं तक प्षेमिकल औक्षिज्यन डिमार्ड पायो खेमिकल ऑक्सिजन्ट लिमार्ड रिट्व बोले निसए तो लीचांग फूलते हैं इस केमिकल ऑक्सिजन डिमांड बलाओ गया दूसरा पीओटी से हम किसे दर साते हैं जल्प पीओडी का बढ़ना अच्छा है या गलत जाते अच्छा है नहीं माना जाता है किसी को कोई दिक्कत नहीं है आगे पड़े एक बार कोश्चत पूजाता है पीओडी फाइब कितने दिन के ऑक्सिजन डिमांड को दर साता है पाल पीओडी टेन कितना को दस दिन पीओडी टू किसको दर साइगा दो दिन तो जितनी भी स्थ jullie सभाडने मां आगको अच्छा वह चुने दिन को दसा आगा जितनी स्थी लीकिए उतने दिन को गाटा आगा गाफ तरसा एगा पियोडी जाल पर दूसरो दर्सा ओजिद का वोगार इता है कि पर दूसरोग के पिया जाल पर ठूसर ऊंसर किसी तालाब का पीओडी सिक्स है कितने दिन की आपको जल पर पूसर प्रेलोहा से तामबा से नाइट्रेट आर्सेनिक इतना मरियल की तरह जवाब देता है कैडमिया किए हिटाई हिटाई रोग में कौन सांग पर वाई थे मीनी माता किसके गरा है इसके बार देख्थे खरवलिए इसमें कोई दिक्काहत है तो वुलिए का हो गया है पाइलोजिकल अक्सिजन डिमार्ड पाइयो केमिकल लिख लिजे ठीक है सुपोस में किसीछ किया दिखता हो जाती है नाइट्रोजन और भास्पर हुसेन सागर किसे परभावित है जाल कुम्भी स कौपर से कौन सी विमारी नाइट्रेट से पारा से आसेनी अब इसके बाद कौन सा परदुसर है मिर्दा परदुसर कौन सा मिर्दा के बाद कौन सा है बाईयू परदुसर देखिए मिर्दा परदुसर को सॉयल पॉलूशन कहते है special what Purusham इंदी में लिए Anandambara दूशन क मतनब मिrdí कर दो कर रहा है पहला होता है कि अत्य अधिक महत्र में क्या का दिए और वारा किया खीटब इतिवी महत्रा में पुरवरक डाल दिए पुरवरक याप उसमें डाल दीजें कीट ना सक किट मिष्य आसक प्रयोग करें आप बेंजीन हेक्सा खड्राइड डालेंगे बी-ए जी, टाइक्लोरोड है, डीए टाली टालीस लेद लीथािक डोरो ट्राइक्लोरोइध है डालीस ऩहथ striving ढूलशंते हैं, आलाग thing के उर्वरा प्रियोग करहा जाएयरि अपति प्रियोग करनें अक्तेभिक परियोग करनें वो जमीन कैसी होती है परदूसीत हो जाती है उसमें अक्सीजन वगरा या जो जरूरी उर्वरक है उनकी मातरा घाट जाती है दूसरा होता है इरोजन के वज़े से इसके वज़े से इरोजन की मतले का अपर्दन इसके और की को जुँवनदार चाट कर तो ओर चाहिएगा का घ्रैश आएगा फथी की मिठी अब जहता है चाला जैगा También अपरदण अच्छा नहीं होता है. अपरदर का मतलत होता है मित्ती के उपरी परत का कटाओ. ये बहुत जादे अच्छा नहीं माना जता है क्योंकि मित्ती में जितने भी जरूरी औरctoralisery fertilizer, पोशक मतलत, nutrition रहते हैं, ये उपरी परत महीं रहते है मिट्टी की जब उपरी परत छिण होने लगती है या खतम होने लगती है तो ऐसी स्थिति को रेह या कल्लर कहेंगे क्या कहेंगे रेह किसी क्या कहते है कल्लर रेह या कल्लर उपरी परत से पुरवरक छंता घटने लगती है तो पर दूसर में कि आपकी quality में ही तो गिरावटा थी है तो उपरी परत में अलका सा शीड हो जाना या घट जाना क्या काल आएगा भाई ये रेया कलर रेया कलर के नम से जाना जाता है लेकिन अगर बहुत ही जादे अपरदन होने लगे जैसे बहुत ही जादे काट शठ नदियां करने लगे तो काट शठ वही होता है जहां कि मिटी कमजूर रहे या जहां कि मिटी में बालू की मात्रा जादे हो नदी उसको काट के ले जाएगी तो ऐसे अपरदन को हम लोग आवनाली का अपरदन कहेंगे किसी को कोई दिकत नहीं है कोई दिकत नहीं है इसे क्या कहें अथ्यis इसे रियून कहते हैं, क्या कहते हैं? रियून, पीहड, पहुद ही खतरनाक, इतना ज्यादे गड़ाग उटी कर दिया है उसी क्या कहते हैं? पीहड, पीहड की जमीन में आप बाइक नहीं चला पाएंगे, कहीं जाएंगे तो 10 फीट का गड़ा, 30 फीट उपर, 15 फीट नीचे पीहड काम आता है उन्डे बदमास को छुपने के लिए, पहले गुंडा बदमास कहा छुप जाता था? बीहड में, सबसे जादे बीहड बनाती है चंबल नदी, कौन सी नदी? चंबल नदी, सरवाधिक बीहड बनाने का काम को नदी? सरवाधिक बीहार, सरवाधिक बीहड चंबल नदी बनाती है, कहा बना है? राजस्थान में, य योग बनाना है चम्बल वगरा में बीहर की मातरा जादे चम्बल के नदी की दवरा राजस्थान वहां गुंडा बन पुलिस की छापा पड़ेगा कोनो कोनो गढ़ा में छुप जाएगा अब पुलिस छापा मारते रहिए अब पहले से जुपा हुआ है अब गुंडा बनास लोग को भी समझ में आ गया कि किसका जमाना हो गया है अब गुंडाई होती है तो टेकनोलजी से ही होती है पहले गुंडाई पैसा के लिए तो होती थी पैसा चीन लो अब क्या जरूबत है चीनने का OTP मांग लो ठोसाट एडवांस टेकनोलोजी आ गया ह OTP one time password दो चीज़ ध्यान रखिएगा OTP share करने से पहले यह देखिएगा उस पर लिख देता है यह किस चीज का OTP है आधारकाट का OTP है इंकम टेक्स का OTP है GST का OTP है आपके बैंक का OTP है आई जाने कि कुछू का कुछू OTP देदी तो आपका पैसा खाली हो जाए अब बैंक इस पर हाथ खड़ा कर देती है आप यह मत सुचिए कि बैंक आपके लिए खड़ी रहेगी क्योंकि बैंक का काम हता है कि आपके अभी ओनलाइन डाकू हो गया है तो इसमें आगे हैं किसी को दिखार अग्यानता वह से लोग अग्यानता वसकोनों काम कर देते हैं जिस वज़े से क्या बढ़ जाता है साइबर क्राइब आप सजग रहेए समझदार रहेंगे किस पर थी यही बीहड नहीं हो थी आगे बढ़ते हैं यह कौन सा परदूसर्ण बाओ मिर्दा परदूसर्ण में खेतों में अत्यदिक उरवरा क्या कीटना सक्से क्या जल परदूसर्ण हो कहा है इसमें आप पूपजा दे कीटना सक डालेगा बाहर आएगा तो सारा पानी पानी बाड में मिल जाएगा बाड का पानी लास्टली कहां चला जाएगा नदी में अनदी में क्या हो जाएगा मिर्दा पर जल पर दूसर तो हर एक पर दूसर एक दूसरे से जुड़े भी रहते हैं एय फोडिशन सबसे इंपोर्टैंट सबसे इंपोर्टैंट पॉल्शन सबसे इंपोर्टैंट दूेप इसे इंदी में खाइमैं uh बॉआयू परदूसण गंशिय पर दू में एरेव शूल सबसे में भूवठा कर Ahmad हम दूहरे सांधाय का लाधा यह सब्सक्रणाय कामबल उसमें से जाधिये का शुम्हें असे सांध समय इस kissachaknagodengave s veg Shell उपाल हिव virtual जिए को यह संधार बेलादा शुंत प्रका एरोसल क्या निकलेगा ? एरोसल इसको जहांडने पर्दूशान करतेगा यहां पर करो लड़की दो कुछू कुछू छोड़के चल जाती है आई जो इसमानवाल ले कर करो एरोसल का काम समझना गया हाँ है हवा में उड़ रहे छोटे छोटे धूलकड को क्या करते हैं एरोसोल, question BPSC में पूछा था, कहा था कि एरोसोल का संबद किस पर दूसर से है, जल पर दूसर, वाईउ पर दूसर, भूमी, कौन सा पर दूसर, हवा में उड़ने वाले धूलकर को क्या कहेंगे, एरोसोल, क्या कहेंगे, एरोसोल के नाम से जाना जाता है, यह एरोसोल सबसे जाते हैं, सीमेंट उद्योग में होता है, सीमेंट बहुत पतला होता है, बारीक होता है, सीमेंट उद्योग में न एसबेस्टस और उसके जो गड़ होते हैं, वो हावा में क्या होता है, उरते रत, तो मास्क जो बना था, एक्शुली डॉक्टर और एरोसोल उद्योग वा और बात है 20 दिन के अंदर अंदर हम लोग वैक्सिनेशन के मामले में पहुंच जाएंगे 95 करोड़ अभी तक 83, 82, 82 करोड़ वैक्सीन लग चुका है जिस दिन हम लोग पहुंचेंगे मतलब 100 करोड़ के पास उस दिन करोणा खतम भागो यहां से करोणा क्या जागा खतम तो डॉक्टर्स के लिए मास्क बनाता है सीमेंट उद्योग में जाएंगे इतना सीमेंट उड़ते रहता है एसबेस्ट सीमेंट में क्या होता है पत्थर के छोटे-छोटे कौन होते है जिसे क्या कहेंगे एसबेस्ट वहां में उड़ता होता है आप सांस लेते रहेगा धीरे-धीरे जाते रहेगा एरोसल दिखता है अभी जो हम रुमाल से जहा रहे हैं ये किसके नाक में गया होगा कुछ पता है तो सीमेंट उद्योग में जो रहेगा दीन भर बेचारे के नाक में क्या जाते रहता है इसलिए उसको मास्क देना जरूरी रहता है और वैसे बीमारी होते हैं फेपड़ा में धीरे-धीरे क् लेकए कि siglo और सीमेंट जमेंगा धनगड़ा में पहले से पानी रहता है उस प्वेपड़ा को क्या करते हैं सढ़ाने लगता है इसे वाइट कैंसर कांजाता है क्या का नहीं वाइट किसी को बीमारी की किस विद्योग में होता है ना स peak I can say pigment किसी को कोई दिकत नहीं है कब होगा जब सीमेन विद्योग में लंबे समय से काम करते रहें नए तब है कि मैं घुमने ह Double पाइट कंशन लेके चला तो पहला तो आप एरोसोल समझ में आ गया क्या होता है आए हुचे थूलकण को क्या कहता है ऐसे बारिस के बाद अलग अलग चीजों के टुकड़े होते है आप गश्श होता है और बारिस होता है तो यह हूंकर होता है। स्ते उला हमाई कि होता है कारबान इस समसे कहते हैं अ कचिया यहां रहता है उसे ऑक्साइट करते हैं अगर्द बने कार्बन और वह रहाएया तो नूं जोगा डाइग और घुन तो मोणोमनोनये वह जाने कार्बन कार्बन डाई ऑक्साइड कार्बन ट्राई ऑक्साइड यह होता ही नहीं बन पाता ही है कौन सा हो गया कार्बन मोनो ऑक्साइड कार्बन मोनो ऑक्साइड लिखना पड़ेगा कि इका नाम कार्बन मोनो ऑक्साइड होता है कार्बन मोनो ऑक्साइड सबसे पहले कि यह अमली है कि छारी है कि उदासीन है ये बता वाबू कि कितना को आप याद रख सकते हैं अमली है कि छारी है कि उदासीन है जिस तरह आप लड़का लड़की देखके फर्क बता देते हैं न कि लड़का है कि लड़की है सब्सक्राइब उसी तरह गैस्वोग को भी देखके बता नहीं सकते हैं कि अमली होगा, कि छारी होगा, कि उदासीन होगा देखिए, O.H. रहेगा तो छारी होगा बताइए, N.H. गैस्ट क्या है? छारी है Oxygen अगर रहेगा तो उदासीन होगा लेकिन ूक्सिज़न एक से जादे हो गया तो अमली हो जाएगा बताई है, यह हमआँ आप पोपसन देते हैं यह उदासीन की अमली है हो गया, अगर एक हो औक्सिज़न है यह बिजली ताट्राकती है तो एनो गेस निकलता कैसा है यह उदासीन, निूट्रल उदासीन को क्या कहते है नीट्रल इसका पी एच कितना रहेगा तो ये कैसी गैस है उदासीन कैसी गैस है उदासीन है कैसी है उदासीन इसी को कोई दिकत नहीं ये जल में घूल जाती है जल में घुलंसीन ये केमेश्ट्री में पढ़ना पड़ेगा जल में घुलन्सीन होगा की नहीं होगा, थीक है, वो यहां, इजली बैलोजीन समझ में नहीं आएगा, अज़ाला कि जब chemistry पढ़ाएंगे तो सब समझ में आएगा जल में घुलंसीन होगा कि बेंजीन में घुलंसीन होगा दूर जगा तो घुल्बे करेंगे यहां तो सबस्वर बेंजीन में घुलो यहां तो जल में जल में घुलेगा तो कोई दिक्कत नहीं, बेंजीन में, बेंजीन कार्बन का बना होता है, तो कहेंगे कार्बिनिक भी लाइक होता है, बेंजीन में घुलेगा तो अलकॉल में जाएगा, वो तो chemistry का topic है, physics chemistry पढ़ेंगे तो उसका ज्यादे ध्यान से करें, एक और question पुछता हावा से भारी की हावा से हलका, भारी की हलका, एक बात बताओ, अगर हम आपसे कहें कि आपका वजन हमसे भारी है या हलका है, तो पहले आपको हमारा पता होना चीग नहीं, कितना होंगे हम, 70, 72, 70, round the figure 70 क्या, 80, ना यार 80 ना हो गया, एई, तुम लोग बाइलोजी हमरे वजन पर चला गया, एप्रॉक्स मान लो 70, अब इसमें से बताइए, हमसे भी भारी कितने लोग है, होगा है लोग, यार इतना सर्मा कहा रहा है, एवरेज 70 मान, हमसे हलका, जादे तर हमसे हलके है सब, हाँ लड़की से तो 20 किलो की है सब, हाँ लड़की को को कितना कि होगी तो फगल में देखी है कुछर, 18 किलो के हम हैं, चलो ट्यान दो इदर, तो सबसे पख़ए, कौन सा चीज हलका है या कौन सा चीज भारी है, इसको पता करने के लिए आपको दोनों का узна gpratा हो, आप हाँ में हैं, ऐसे नहीं पता कर पाईको जो अवरेज जो भार हैगा वो 28 मान के चलेंगे कितना अठाइस हाला कि 28 होता है आप कितना मान के चलेंगे अठाइस अब इसको पता कर नय भारी है कि हलका कारवन का अड़ बार बार जो आखिजन का परमानु करमांग आठा तो नी मैं इसके पास कोई कलर नहीं होता है कोई रंग नहीं होता है कोई गंध नहीं होता है नहीं कोई टेस्ट होता है तो रंग हीन गंध हीन स्वाद हीन कोई टेस्ट नहीं कोई कलर नहीं कोई इसमेल नहीं तो इसके यह कैसा होता है हर मामले में उदासीन रंग होगा गंध होगा या इसमेल आएगा नहीं आता है यह पूरी यह उदासीन होता है रंग हीन गंध हीन जब लिखना पड़ेगा जी इसमें नहीं होता है वाई-उ के लगबग भार के के साथ है बराबर कुल वाई-उ पर दूसन का 50% सब्सक्राइब कर देता है तोटल वाई-उ में जितने पर दूसन है उसका 50% अकेले कौन कर देता है कारबन मोनोकसाइड कोश्चन पूछेगा कारबन मोनोकसाइड सबसे तेजी से रियक्शन किसे करता है हीमोगलोबीन से देखे द्यान से हमारा हीमोगलोबीन जो है वही फेपड़े तक आके ऑक्सीजन ले जाता है हमारा फेपड़ा ऑक्सीजन की सप्लाई नहीं करता है हमार लेते हैं और कहा चल जाता है इस फेपडा में हम जब संस लेता है से नाइट्रोजन गिया गिया 78% ऑक्सिजन गिया 21% कार्बन डायोकसाइट कार्बन सारा चीज़ दी रहे अब इसमें हमारे हीमोगलोबिन का काम है यसका हीमोगलोबिन hb sloppy लिगदी हीमोगलोबीन का काम है कि कि वह किस पो अंदर छाटे इसमें ऑक्सीजन को किसे चाटे शाटे Dan कोन करता है हीमोगलोबीन कोन करेगा हीमोगलोबीन अगर नहीं रहेगा तो आप सांस लेते रहा जाएंगे कोई पाइदा है अब बताइए हीमोगलोबीन तभी बनेगा जब आपके सरीन में आईरन की मातरा कम तो हीमोगलोबीन बनेगा और हीमोगलोबीन नहीं बनेगा तो लूपेपड़े से Oxygen को ले जाएगा नहीं ले जाएगा आपको कोन भीमरी होगी इनीमीय अक्सियन जाएगा नहीं अदीरिस से क्या हो जाएगा मर जाएगा इसके लिए लोहा चबाईए क्या लोसा चबाएंगे तो ठय Bent water इसके ने नेनोपह उती उखें फिर उसको डवा में मिला देगा फ्रीक गार्यंटी मैलाओं को अक्सर आइड़न की कमी हो जाती है फिर भी में जो पच्यार था इसको आइड़े ज्यादェ जरूर्वत एक यह हां लेकिन हीमोगलोवीन का पहले से चक्कर चलल है के करा से कारबन मोनो ऑक्सेड संज़ा अब मान के चलिए आप किसी के साथ टंप्रोरी है तो हीमोगलोवीन ऑक्सीजन के साथ कैसे राता है टंप्रोरी लेकिन आपका में जेकरा से चक्कर चलल है अगर वो मिल गया तो आप किसको से लिट करेंगे बकलोला का रहा है दूनों को लड़का का दिल होटल होता है उसमें कोई आए किसी के लिए कोई रिस्टिक्शन नहीं है उसके लिए क्या सब के लिए सवान होता है लड़कों का दिल बहुत बड़ा होता है सब के लिए जगा है घर वाली के लिए बाहर वाली के लिए दोस्त की पत्नी के लिए लेकिन एक्चुली हीमोगलोबीन दिल से किसे पसंद करता है किसे कार्बन दिल से किसे पसंद करता है अब हीमोगलोबीन को समझे किष्ट भगवाल आई यह हो गई रुकमनी आई यह हो गई राधा अब समझ रहे हैं अब हमारे अगर मन के चली हमाई से सांस लिए नाइट्रोजन गया ऑक्सीजन गया सब कुछ गया का गया फेपड़ा म कुम किसका का ऑक्सीजन के साथ साथ मोनो अक्साइड भी गया क्या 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 गया है लोग अरिवांthis औक्सिजन को, क्योंकि जितना को हीमोगलमीन ले जाना है लेकर चल जाता है, बागी को फेपड़ा बाहर फेख देता है, तो हीमोगलमीन किसको लेकर चल गया? कारबन, का कि चलो भाई, बहुत दिन बात भेट हुआ है, चलते हैं, आपके सरीर में किसकी कमी होने लगेगी? अक्सिजन, दीरे दीरे अक्सिजन की कमी होगी, ब्रेन काम करना छोड़ेगा, दीरे दीरे हर अंगों को अक्सिजन की कमी होगी, सबसे पहले ब्रेन को कमी होगी ब्रेन का होगा चक्कर आएगा, आप हो जाएगे, नीद आएगा, आप हो जाएगे, बेहोस हो जाएगे, फेपड़ा को अक्सीजन की कमी होगी, फेपड़ा काम करना छोड़ेगा, दिल को अक्सीजन की कमी होगी, वो छोड़ेगा, फिटिनी जोड़ेगा, सब छोड़ आप इस दुनिया से चले होगे इस त्रसुरही दूगों के चकर में आत्मी मरा गया है कि संभी आगया की ने आगया तो यह carbon monoxide कभी आप मत सुनएगा वरना carbon monoxide का पहले से चकर किसे है ? किसे है ? नगकी लोग का सुझा रहा है ? जब कभी किसी इंधन को जलाते हैं, जैसे लकडी, कोईला, टीजल, पेट्रोलियम, किसी भी चीज को जलाते हैं, उससे जो काले रंगी गैस निकलती हैं, क्या होती हैं, कार्बान मोनो अक्साइड, सोची इतनी जहरीली गैस होती है, मोटर साइकिलों में से जो धुआ निकलता है, कार्बन मोनो अक्साइड, गाडियों में से मोनो अक्साइड, टीजल जलता है, मोनो अक्साइड, कोईला जलेगा, मोनो अक्साइड, लकडी जलेगी, मोनो अक्साइड, कितना खतरनाग, इसलिए जहां कहीं धुआ रहे, वहां जादे देर नहीं रूकियेगा। हाँ अलग बात है कि धुणा जब रहता है तो थोड़ा धुणा भी जाता है थोड़ा ऑक्सीजन भी जाता है। लेकिन एक लड़का जो था हॉस्टल का वाड़ बॉइथा। समझते हैं अब गता थोद्था उस था वैंगता झाना बनकी कलिए कमरा में दर्वाजा बंद किया लगाया जिटार मुणत अधर कई कई समझ में नहीं आया कि एक घंटा के अंदर अंदर इसके कमरे के अंदर का सारा oxygen खतम हो जाए तो oxygen साथ छोड़ देगा अच्छूला में से निकल रहा है सौतन के निकला सौबे नास्ताक ताइम हो गया नास्ता कपना नहीं है सब ख़़ा करने लगा सा अवरा खलास जाना है नास्ता ने बना दघाग ओर रहा है खुला रखिए ताकि वहां से oxygen आता रहा है वरना केवल carbon monoxide रहेगा आप था हो जाएंगे क्या हो जाएंगे कि अगर बत्ती से भी निकलता होगा अगर बत्ती से भी निकलता होगा अगर बत्ती अपने अगर निकालेगा अगर बत्ती से ज़ादू जलाए जाता है ना अगर बत्ती जाड़ी से जलाए जाता है जतना जोजे लेक है इसे भूत परेद सब भाग जोजे नहीं होता अपचेसे यहीं पर हम एक पुंटल पोईला जला दे तो थोड़ी ना कोई मरेगा गर्मी लगे तक इतना वेंटिलेशन का जगह है इधर से भी ऑक्सीजन आ रहा है कार्बन देख मोनो अक्साइड भी विखर जाएगा लेकिन अगर जहां कार्बन पुनो अक्साइड की मात्रा जादे हुई आपको तपका देगा तम घोटने वाली गैस किसे करते है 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 फोटिंग गैस कला घोट सोटने वाली गैस कार्मा कार्बन है है जुझे आवना स्क्षिण आगर है है सिसे पिक्ति आपको को टुपी है आप